अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही यूनिक रेसिपी लेकर आई हूँ जिसका नाम है Charsi गोश्त। इसका नाम सुन के आपको लग रहा होगा कि इसमें चरस डाला जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये एक Charsi रेस्टोरेंट जो है पेशावर में, उसकी फेमस रेसिपी है, इसलिए इसका नाम है Charsi गोश्त। और यकीन मानिए ये रेसिपी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही डिलीशियस बनता है, बहुत स्वादिष्ट होता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और चलिए फ्रेंड्स, बिना वक्त ज़ाया किए जल्दी से हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये रेसिपी स्पेशली कढ़ाई में बनती है, वो भी जो मोटे लेयर की कढ़ाई होती है, लोहे की या जर्मन की, बट मोटी कढ़ाई लीजिएगा क्योंकि ये रेसिपी बनने में एक से डेढ़ घंटे का समय लगता है। अगर पतली कढ़ाई होंगी तो नीचे से जलने का खतरा है। कढ़ाई में सबसे पहले मैं घी डाल रही हूँ, देसी घी। आप चाहे तो ऑयल भी डाल सकते हो, लेकिन स्पेशली ये जो रेसिपी है ये बकरे की चर्बी में बनता है, जिससे कि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हांस हो जाता है। तो मैं फ़िलहाल घी यूज़ कर रही हूँ। घी डालने के फ़ौरन बाद ही हमें मटन डाल देना है ठंडे घी में ही, और इसको अच्छी तरह से हमें भूनना है। मैं ले रही हूँ एक किलो मटन, जिसको मैंने वॉश नहीं किया है फ्रेंड्स। मटन को वॉश करने से इसके अंदर जो कुछ जायका होता है वो वेस्ट हो जाता है धुलने के साथ। तो बिना धुले हमें मटन यूज़ करना है। आप चाहो तो वॉश कर सकते हो अगर आपको नहीं पसंद। मटन को हमें उतनी देर तक भूनना है फ्रेंड्स जब तक कि गोश्त के जो कच्चेपन की खुशबू होती है वो ना चली जाए, जिसे लगभग तीन से चार मिनट लगता है इतना भूनने में, ज़्यादा नहीं भूनना पड़ता है। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए भूनिए। अच्छे से चलाने के बाद इसे ढककर लगभग दो मिनट तक के पकने के लिए छोड़ देंगे फुल फ्लेम पर। ये देखिए गोश्त ने अपना पानी छोड़ दिया है। तो अब इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट ढाई बड़ा चम्मच, और नमक डाल लेंगे हम स्वाद अनुसार। ये डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद हमें इस इतना भूनना है कि जो अदरक लहसुन के पेस्ट में कच्चेपन की खुशबू होती है वो चली जाए, जिसे लगभग पाँच से छः मिनट भूनना पड़ेगा आपको फुल फ्लेम पर। और हाँ, इस चीज़ का ध्यान रखें कि कढ़ाई में ये जो गोश्त है वो लगे ना। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि गोश्त जल रहा है, कढ़ाई में लग रहा है, तो आप थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा मॉइस्चर के लिए। लगभग पाँच मिनट भूनने के बाद इसमें हमें ऐड कर देना है टमाटर। तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं मैंने, जिसका छिलका मैंने उतार लिया है, और एक टमाटर को चार स्लाइस में कट करके मैं डाल रही हूँ। आप चाहो तो एक अक्खा टमाटर भी इसमें डाल सकते हो छिलका निकालने के बाद। टमाटर डालने के फ़ौरन बाद ही इसमें पानी डाल लेना है। पानी इतना डालना है फ्रेंड्स कि ये गोश्त की लेयर में आ जाए, मतलब जितने जितना गोश्त है उसके बराबर में हमें पानी डालना है, उससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद हमें कढ़ाई को ढक्कन से ढक देना है, गैस का फ्लेम सिम कर देना है, यानी कि एकदम कम, और लगभग एक घंटे तक के इसे पकने देना है ताकि गोश्त बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। एक घंटा होने के बाद ढक्कन खोल लीजिए और चेक करिए कि गोश्त सॉफ्ट हुआ है या नहीं। अगर थोड़ी कमी बाकी रही हो गलने में तो और पाँच या दस मिनट तक के इसे उबलने दीजिए। और अगर ये सॉफ्ट हो गया रहा तो इसमें ऐड कर लेना है हमें हरी मिर्च। मैंने लगभग आठ से दस हरी मिर्चें लिए हैं जिसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है फ्रेंड्स।
और डाल लेना है दो छोटे चम्मच चिली फ्लेक्स, एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करना है और पकने देना है फुल फ्लेम पर जब तक कि ये जो पानी है सूख के आधा ना हो जाए। मतलब बस थोड़ा सा पानी रहने देना है, उतना पकाना है हमें। और ये देखिए फ्रेंड्स, पानी लगभग सूख चुका है, थोड़ा ही पानी बचा है और मसालों ने तेल भी छोड़ दिया है। तो ये परफेक्ट पॉइंट है समझने का कि हमारी ग्रेवी रेडी हो चुकी है। तो अभी आखिरी स्टेप बचा है वो ये कि इसमें हमें कुछ हरी मिर्च और अदरक डालना है। मैंने लगभग आठ से नौ हरी मिर्च लिए है और दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको छील कर पतले पतले स्लाइसेस में कट कर ली हूँ, वो भी डाल रही हूँ। इससे हमारी रेसिपी में फ्लेवर तो आता ही है, साथ में गार्निशिंग भी हो जाती है। इसे डालने के बाद मीडियम फ्लेम पे हमें सिर्फ एक मिनट तक के पकाना है और फिर गैस का फ्लेम बंद कर देना है। बस इतनी ही आसान है ये रेसिपी फ्रेंड्स, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। इसके अलावा आपको कोई और रेसिपी जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं वो भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल फॉलो करिए। Thank you for watching friends, bye, have great day.